नमस्कार मित्रों, Elwin Classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। हम लोग यूपी police परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। परीक्षा दोबारा होनी निश्चित है। उसी क्रम में आज हम दूसरी कक्षा लेकर आए हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे मुस्लिम राजनीति और राष्ट्रीय आंदोलन की। पहली कक्षा में हम लोगों ने अलीगढ़ आंदोलन और देवबंद शाखा की बात की। उसके बाद इसमें हम बात कर लेंगे मुस्लिम अलगाववाद का उदय एवं प्रगति और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भूमिका। आइए कक्षा को प्रारंभ करते हैं। सर सैयद अहमद खान ने अंग्रेजों से सहानुभूति प्राप्त करने का प्रयास किया। उन्होंने अपनी पुस्तक असबाब ए बगावत हिंद में बहादुर शाह द्वितीय को मूर्ख कहा। प्रश्न पूछता है कि सर सैयद अहमद खान ने बहादुर शाह द्वितीय को अपनी किस किताब में मूर्ख की संज्ञा दी? तो उस किताब का क्या नाम है? असबाब बगावत हिंद। आगे, अलीगढ़ कॉलेज के सभी प्रिंसिपल प्रारंभ में अंग्रेज थे। सीडस, थियोडोरो बैंक, मॉरिसन, आर्चबोल्ड इत्यादि। मुसलमानों की जो अलग राजनीतिक संस्था बनाने के संदर्भ में अक्टूबर 1906 को शिमला में आगा खां के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने वायसराय लॉर्ड मिंटो से मुलाकात की। मुसलमानों की के लिए राजनीति में अलग संस्था बनाने के लिए मोहम्मद आगा खां ने लॉर्ड मिंटो उस समय जो वायसराय थे उनसे मुलाकात की। उनका एक प्रतिनिधिमंडल था। प्रतिनिधिमंडल की मांगे स्वीकार कर ली गई। 30 दिसंबर 1906 को ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खां के निमंत्रण पर सम्मेलन हुआ, जिसके अध्यक्ष नवाब बका, बकारुल मुल्क थे। इसी सम्मेलन में अखिल अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। प्रश्न पूछता है कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? लीग का संविधान 1907 में कराची में बना और प्रथम अधिवेशन 1908 में अमृतसर में हुआ। जो मुस्लिम लीग बनी थी उसका सम्मेलन कहाँ हुआ? प्रथम सम्मेलन 1908 में अमृतसर में हुआ। इसका संविधान 1907 में बना और वह जो बनी थी भारतीय अखिल भारतीय मुस्लिम लीग 1906 में बनी। आगा खां को मुस्लिम लीग का अध्यक्ष बना दिया गया। अधिवेशन में जातीय प्रतिनिधित्व की वृद्धि, प्रिवी काउंसिल में एक हिंदू एक मुस्लिम की नियुक्ति व सरकारी नौकरियों में मुसलमानों के लिए पर्याप्त स्थानों की मांग की गई थी। 1909 का जो अधिनियम था मार्ले मिंटो सुधार, 1909 का जो भारत शासन अधिनियम था जिसको नाम दिया गया मार्ले मिंटो सुधार, द्वारा मुस्लिम हितों का संरक्षण किया गया। मुस्लिम हितों के संरक्षण की बात 1909 के मार्ले मिंटो सुधार के द्वारा की गई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भूमिका की बात कर लेते हैं। 1905 से 1914 तक 10 वर्षों का लगभग का कार्यकाल था। उसमें कौन कौन सी गतिविधियां हुई, आइए एक एक को परीक्षा की दृष्टि से अध्ययन कर लेते हैं। 1905 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन बनारस में हुआ। अध्यक्षता आप जानते ही हैं, बार बार पूछा जाता है, गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा किया गया। 1905 में जो राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन बनारस में हुआ था, उसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने की। अधिवेशन में गरमपंथी और नरमपंथी दल में टकराव हुआ। उन्नीस सौ का, छह का जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी, उसमें स्वराज स्वशासन कांग्रेस का प्रमुख उद्देश्य था। चार प्रस्ताव स्वराज, स्वदेशी, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार तथा राष्ट्रीय शिक्षा पारित हुए। 1906 में कलकत्ता में हुआ 1905 में बनारस में हुआ, उसके बाद 1907 का जो सूरत अधिवेशन था, उसमें नरम दल और गरम दल में, नरम और गरम में टकराव बढ़ गया। अंत में रास बिहारी बोस को अध्यक्ष बनाया गया तथा राष्ट्रवादियों को पार्टी से अलग कर दिया गया, जिसे कांग्रेस का सूरत विभाजन कहते हैं। आगे चल के 1916 में जब लखनऊ में समझौता हुआ था, लखनऊ पैक्ट के नाम से जिसे जाना जाता है, उसमें नरम दल और गरम दल को मिला दिया गया। किसके प्रयास से मिला गया, आगे की कक्षाओं में हम इस पर बात करेंगे। एनी बेसेंट की कांग्रेस की सूरत फूट को एक दुखद घटना कहा गया, जो सूरत में अधिवेशन 1907 में हुआ था, उसमें जो कांग्रेस में फूट हो गई नरम दल और गरम दल में, एनी बेसेंट के द्वारा इसे दुख का कारण बताया गया। 1908 में कांग्रेस अधिवेशन मद्रास में और 9 में लाहौर में हुआ। 1909 के अधिनियमों से मुस्लिम को पृथक पृथक प्रतिनिधित्व मिला, जिससे परस्पर द्वेष बढ़ा। मुसलमानों को कांग्रेस के निकट लाने के लिए पार्टी ने 1911 में पूरे प्रयत्न किया। 1912 के बांकीपुर अधिवेशन की अध्यक्षता में आगा खां करे, किंतु सफलता नहीं मिली। ऐसा हुआ कि मुसलमानों को कांग्रेस में पुनः वापस लिया जाए। कहा गया कि जो अगला राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन होगा उसकी अध्यक्षता आगा खां को कर दी जाए, क्योंकि आगा खां मुस्लिम लीग के अध्यक्ष थे, लेकिन उन्होंने मना कर दिया और ऐसा नहीं हुआ। 1912 का बांकीपुर अधिवेशन कांग्रेस के इतिहास में सबसे छोटी अवधि का अधिवेशन था, जिसमें कुल 207 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। में जब सूरत में फूट हो गया था, उसके बाद हुई कि बात की जो मुसलमान है उसको कांग्रेस की तरफ कैसे आकृष्ट किया जाए, आकर्षित किया जाए। मुसलमानों के को निकट लाने की दृष्टि से 1913 का जो अधिवेशन कराची में हुआ, जिसकी अध्यक्षता नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर ने की। एनी बेसेंट ने लंदन में होम रूल लीग की स्थापना की थी तथा भारत लौटने पर कॉमनवेल्थ नामक दैनिक पत्र, कॉमनवेल्थ और दैनिक पत्र न्यू इंडिया शुरू कर दिया और स्वशासन की मांग की। एनी बेसेंट ने लंदन में होम रूल लीग की स्थापना की। भारत जब आई तो उन्होंने भारत लौटने पर कॉमनवेल्थ नामक साप्ताहिक पत्रिका और दैनिक पत्र जो रोज निकलता था, जिसका नाम था न्यू इंडिया, दो आ, नाम पूछे जाते हैं, न्यू इंडिया और young India. Young India Mahatma Gandhi और न्यू इंडिया एनी बेसेंट, दोनों इंडिया से है, यंग और new. Young India Mahatma Gandhi के द्वारा शुरू किया गया दैनिक पत्र था और न्यू इंडिया एनी बेसेंट के द्वारा जब वो भारत में आई तब शुरू किया गया उनके द्वारा दैनिक पत्र था।
कॉमनवेल्थ जो था एनी बेसेंट के द्वारा ही चलाया गया, लेकिन वो साप्ताहिक समाचार पत्र था। आगे होम रूल लीग की स्थापना भारत में सितंबर 1916 में मद्रास में की गई। होम रूल लीग की स्थापना जो थी वो भारत में 1916 के में सितंबर में की गई। अध्यक्षता, अध्यक्ष वे स्वयं बनी, स्वयं मतलब कौन? एनी बेसेंट। इसके नेता अरुंदेल पटेल थे, पीसी रामास्वामी अय्यर थे, वीपी वाडिया थे। अक्टूबर 1916 तक संपूर्ण भारत में इसकी लगभग 500 शाखाएं बन गई। इसकी मतलब होम रूल लीग की। 1915 के बंबई अधिवेशन में भी होम रूल लीग बनाने का प्रस्ताव पारित किया गया। मार्च 1916 में तिलक ने पूना में होम रूल लीग की स्थापना की। जनवरी 1917 से जून तक एनी बेसेंट ने संपूर्ण देश का दौरा किया। एनी बेसेंट के बढ़ते हुए प्रभाव को देख सरकार ने दमनकारी नीति अपनाई और उनके दोनों पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया। 1916 के बाद जब उन्होंने पूरे भारत का दौरा चालू कर दिया एनी बेसेंट ने, तो उनका प्रभाव बढ़ता गया। उनके प्रभाव को कैसे कम किया जाए, इसलिए सरकार ने उनके दोनों पत्रों को बंद कर दिया। दोनों पत्र कौन से थे? न्यू इंडिया जो दैनिक समाचार पत्र था और कॉमनवेल्थ जो साप्ताहिक पत्र था। भारत सचिव मॉन्टेग्यू की घोषणा हुई, जिसमें धीरे-धीरे भारत की उत्तरदायी सरकार की स्थापना की गई। इस घोषणा से होम रूल आंदोलन भी प्रायः समाप्त हो गया। ये रही बात, आपको ये कक्षाएं कैसी लगती हैं कृपया कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर दीजिएगा। पुनः नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो कृपया चैनल से जुड़े, मेरी वीडियो को और लोगों तक शेयर करें, जिससे हमें एक बल मिलेगा।